चलिए, आज सुनते हैं लालची लकड़हार की कहानी। एक गाँव में Ramlal नाम का एक लकड़हार रहता था। वो अपनी जीविका चलाने के लिए गाँव के पास के ही जंगल से रोज लकड़ियाँ चुनता और उन्हें बेचकर कुछ पैसे कमा लेता था। इसी तरह उसका गुजारा चल रहा था। कुछ दिनों के बाद वो Ramlal की शादी हो गई। उसकी पत्नी बड़े ही खर्चीली थी, इसलिए अब उतनी लकड़ियों को बेचकर घर चलाना मुश्किल हो गया था। ऊपर से Ramlal की पत्नी कभी नए कपड़े खरीदने के लिए तो कभी किसी दूसरी चीज़ के लिए Ramlal के साथ बार बार झगड़ती और पैसे मांगती थी। अगर पैसे ना मिले तो रूठ भी जाती थी। Ramlal अपनी पत्नी से बहुत प्यार करता था, इसलिए उसकी नाराज़गी को बर्दाश्त नहीं कर पाता था। Ramlal ने ठान लिया कि वो अब ज़्यादा लकड़ियाँ इकट्ठे करके बेचेगा, ताकि उसकी पत्नी को रोज रोज पैसों की कमी ना हो। पत्नी की इच्छा पूरी करने के लिए Ramlal घने जंगल तक चला गया और बहुत सारी लकड़ियाँ चुनकर बाज़ार में बेच दी। ज़्यादा लकड़ियों को बेचकर ज़्यादा पैसा मिले तो खुश होकर Ramlal ने सारे पैसे अपनी पत्नी को दे दिए। अब बेचारा रोज Ramlal ऐसा ही करने लगा।